दोस्तों नमस्कार, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल पर। जैसा कि हम सभी देख पा रहे हैं कि किस तरह से रूस और यूक्रेन के बीच बड़ा ही भयंकर युद्ध चल रहा है, जिसके कारण सारी दुनिया में चिंता की जा रही है। ऐसी भी आशंकाएँ हैं कि ये लड़ाई कहीं परमाणु युद्ध का कारण ना बन जाए। एक और घटनाक्रम को देखते हैं, जब भारत की एक सुपरसोनिक मिसाइल पाकिस्तान में गलती से चली गई थी। कभी-कभी यह दुर्घटनाएँ बहुत ही हानि पहुँचा सकती है। आज का वीडियो हम कुछ ऐसी ही परमाणु हथियार और परमाणु सामग्री से जुड़ी दुर्घटनाओं पर बनाया है, तो चलिए वीडियो को देखते हैं। दोस्तों, क्या कभी आपने BROKEN ARROWS शब्द को सुना है? ये एक कोड वर्ड है जिसका बहुत ही गूढ़ अर्थ है, यानी कि बहुत ही डीप मीनिंग है। चलिए आज आपको बताते हैं इसके बारे में। अमेरिकन फौज में एक कोड वर्ड है BROKEN ARROWS। ये कोड वर्ड तभी प्रयोग किया जाता है जब कहीं भी दुनिया में किसी भी तरह की परमाणु हथियारों से रिलेटेड दुर्घटना होती है, फिर चाहे वो किसी भी तरह का परमाणु हथियारों का टेस्ट हो, कोई भी चेरनोबिल या जापान जैसी परमाणु बिजली घर दुर्घटना हो, किसी तरह की परमाणु मटेरियल की चोरी हो या परमाणु हथियारों का गुम होना हो, वो इसको BROKEN ARROWS बोलकर संबोधित करते हैं। आज हम आपको बताते हैं किस तरह से अमेरिका ने अलग-अलग दुर्घटनाओं में अपने ये परमाणु हथियारों को खो दिया है। हम सभी जानते हैं कि परमाणु हथियार कितने खतरनाक एवं विनाशक होते हैं। 1950 से लेकर आज तक कोई 32 परमाणु दुर्घटनाएँ अमेरिका के साथ हो चुकी है। जब शीत युद्ध चल रहा था तब अमेरिका और सोवियत संघ ने बहुत सारे परमाणु हथियार विकसित किए थे और दोनों ही देशों में कई तरह की परमाणु दुर्घटनाएँ भी हुई थी। अमेरिका के रक्षा विभाग ने साल 1950 से अब तक 32 BROKEN ARROWS दुर्घटनाएँ रिपोर्ट की हैं। हम आपको कुछ ऐसी ही दुर्घटनाओं के बारे में बताने जा रहे हैं जब अमेरिका ने अपने परमाणु हथियारों से नियंत्रण खो दिया। अमेरिका के इतिहास का पहला BROKEN ARROW हुआ साल 1950 में 13 फरवरी को, जब एक बी छत्तीस हवाई जहाज इल्सन एयरफोर्स बेस से उड़ान भरता है, जिसके चालक दल में 17 लोग हैं। लेकिन यह जहाज उत्तरी ब्रिटिश कोलंबिया में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है। लेकिन जहाज के दुर्घटनाग्रस्त होने से पहले ही मार्क 4 कैटेगरी का जो परमाणु बम उसमें था उसको इजेक्ट कर दिया गया था। ये दुनिया के इतिहास का इस तरह का पहला इंसिडेंट था जब ये हवाई जहाज इल्सन एयरफोर्स बेस अलास्का से सैन फ्रांसिस्को के ऊपर परमाणु बम गिराने के सिमुलेशन के मिशन पर था। 10 मार्च 1956 पहला परमाणु बम खोने के छह साल बाद फिर से एक बार ऐसा ही होता है, जब एक बी सैतालीस बॉम्बर, जिसमें परमाणु बम के दो कोर थे, भूमध्य सागर में दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है। एक बी सैतालीस स्ट्राटोजेट अमेरिका की वायुसेना का हवाई जहाज़ गायब हो जाता है, जब वह परमाणु बम के दो कोर एक जगह से दूसरी ओर ले जा रहा था। यह एक लंबी दूरी की बिना रुके यानी नॉन स्टॉप फ़्लाइट थी। जब यह जहाज़ मैकडिल एयरफोर्स बेस, जो कि फ्लोरिडा में है, उसने वहाँ से उड़ान भरी और उसको किसी दूसरे देश में स्थित बेस पर जाना था। इस नॉन स्टॉप फ़्लाइट को भूमध्य सागर के ऊपर दो बार रिफ्यूल करना था। एक बार इस जहाज़ को रिफ्यूल कर दिया गया था, लेकिन इस जहाज़ को दूसरी जगह जहाँ पर रिफ्यूल होना था, उस स्थान पर यह कभी पहुँचा ही नहीं। बाद में ऐसा माना गया कि संभवतः ये जहाज़ रास्ते में भूमध्य सागर के ऊपर कहीं दुर्घटनाग्रस्त हो गया होगा, लेकिन बहुत गहन खोजबीन के बाद भी ना तो इस हवाई जहाज़ का कभी पता लगा, ना ही इसका मलबा मिला और ना ही इसके क्रू मेंबर का कोई पता लगा, ना ही उन दो परमाणु पेलोड का ही आज तक कोई पता लग पाया है। साल उन्नीस सौ अट्ठावन, पाँच फरवरी, एक अमेरिकन बी सैतालीस बॉम्बर फ्लोरिडा से परमाणु हथियार के साथ एक ट्रेनिंग मिशन पर उड़ता है। इस जहाज़ को किसी रशियन शहर के ऊपर परमाणु बम गिराने की सिमुलेशन करना था और इंटरसेप्टर से कैसे बचना है, इसको इसको भी सिमुलेट करना था। लेकिन जॉर्जिया के सागर तट के पास ये बॉम्बर जहाज़ और इंटरसेप्टर आपस में टकरा जाते हैं। इंटरसेप्टर का पायलट इजेक्ट हो जाता है, लेकिन बॉम्बर जहाज़ का क्रू लैंड करने की कोशिश करता है, लेकिन ऐसा नहीं कर पाता और उसको उस बम को सागर में गिराना पड़ता है। क्योंकि ये एक ट्रेनिंग और सिमुलेशन मिशन था तो उसके प्लूटोनियम में सुरक्षा के लिए कुछ बदलाव किए गए थे, ताकि उससे कोई जान माल का नुकसान ना हो। साल 1961 जनवरी 24 एक बी बावन स्ट्रेटोफोर्ट्रेस हवाई जहाज़ उत्तरी कैरोलिना में हवा में ही टूट जाता है और क्रैश हो जाता है, जब ये दो मार्क उनतालीस न्यूक्लियर बम ले जा रहा था। लेकिन इनमें से एक बम दलदल वाली जगह में गिर जाता है, लेकिन इस बम को कभी भी ढूंढा नहीं जा सका, जबकि उस बम को ढूँढने के लिए 50 फीट गहरी दलदल वाली ज़मीन को खोदा भी गया। इस बम को सुरक्षित करने के लिए अमेरिका की सेना ने सरकार से उस पूरे क्षेत्र में सरकारी अनुमति के बिना खुदाई को प्रतिबंधित करवा दिया था। साल 1965 5 दिसंबर A four three E Skyhawk attack aircraft, जो कि यूएसएस तिकोंडेरोगा नाम के एयरक्राफ्ट कैरियर पर दुर्घटनाग्रस्त होकर प्रशांत महासागर में गिर जाता है। जब यह दुर्घटना हुई, तब इस हवाई जहाज़ पर एक मेगाटन का थर्मोन्यूक्लियर हथियार मौजूद था, लेकिन यह जहाज़ बहुत ही जल्दी से एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर से घूमकर अपने साथ जहाज़ के पायलट और उस परमाणु बम को लेकर समुद्र में 16,000 फीट गहराई में समा गया। उसके बाद उस जहाज़, उसके पायलट और उस परमाणु बम का आज तक कोई अता पता नहीं है।
साल उन्नीस सौ अड़सठ, बसंत का मौसम। हमलावर पनडुब्बी यूएसएस स्कॉर्पियन अपने तीन महीने के डिप्लॉयमेंट के बाद अमेरिका वापस लौट रही थी। तब यह वेसल अटलांटिक सागर में दक्षिणी पश्चिमी एजोरेस से 805 किलोमीटर दूर डूब जाता है। लेकिन इसका डूबना आज भी एक रहस्य बना हुआ है। एक कहानी ये है कि इसके तारपीडो में लगी बैटरी ओवरहीट हो जाने के कारण इसके वॉरहेड में डिटोनेशन और ब्लास्ट हो गया था, जिससे इसके अंदर पानी घुस गया और ये दस हज़ार फीट गहरे समुद्र में डूब गई होगी। इस एक्सीडेंट में यह दो बड़े हिस्सों में टूट जाता है। सामने के हिस्से में टॉरपीडो रूम एवं कंट्रोल कमांड सेंटर था। इससे थोड़ी दूरी पर ही इसका न्यूक्लियर रिएक्टर था और इस तरह से स्कॉर्पियन पनडुब्बी अपने निन्यानवे क्रू मेंबर्स, एक न्यूक्लियर रिएक्टर और दो परमाणु हथियार युक्त टॉरपीडो के साथ डूब गई और इसके टूटे हुए हिस्से, परमाणु रिएक्टर, परमाणु हथियार लगे टॉरपीडो और क्रू मेंबर्स को कभी भी बाहर नहीं निकाला जा सका। यद्यपि अमेरिकन नेवी आज भी पर्यावरण में किसी भी तरह के रेडियो एक्टिव रिसाव को लगातार मॉनिटर करती है, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है जिससे इसका पता लग सके। तो दोस्तों, ये कुछ परमाणु हथियार और उसकी सामग्री से जुड़ी हुई कुछ घटनाएँ थी जो अमेरिका के साथ हुई है। वैसे चेरनोबिल की परमाणु दुर्घटना और आधुनिक युग में हाल के दिनों में हुई जापान में फुकुशिमा के परमाणु बिजली घर की दुर्घटना के भयावह परिणाम हम सभी ने देखे हैं। हम सभी उम्मीद भी करते हैं कि भविष्य में इस तरह की कोई दुर्घटना ना हो जिससे मानव सभ्यता और मानव जीवन पर किसी भी तरह का कोई भी संकट इनकी वजह से आए। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को देखने के लिए, लाइक करने के लिए, हमारा उत्साहवर्धन करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।